नमस्कार दोस्तों, चैनल ज्ञान चक्षु में आपका स्वागत है। अब हम बात करते हैं हनुमान यंत्र जो हैं उनको किस प्रकार से सिद्ध करके किया जा सकता है और उनको सिद्ध करके घर में कैसे स्थापना करें जिससे कि सभी प्रकार के कष्टों से मुक्ति हो। हिंदू धर्मशास्त्र के अनुसार यंत्र द्वारा किसी भी देव या देवी की पूजा आराधना करना से उनको शीघ्र प्रसन्न किया जा सकता है। यंत्र में साक्षात देव का वास माना जाता है। हनुमान यंत्र की भी साधना करनी चाहिए। हनुमान यंत्र भी हनुमान जी का ही स्वरूप है। यंत्र द्वारा हनुमान जी की आराधना करने से हनुमान जी शीघ्र प्रसन्न होते हैं और उनकी कृपा सदैव पर बनी रहती है। हनुमान यंत्र को सिद्ध करने के पश्चात घर में पूजा स्थल पर पूजा स्थल पर स्थापित किया जा सकता है। घर में पूजा स्थल पर स्थापित करने के बाद उसकी पूजा नित्य की जानी चाहिए। आज हम आपको हनुमान यंत्र को सिद्ध करने की सरल विधि के विषय में जानकारी देने वाले हैं। इसके साथ ही आप जान पाएंगे कि हनुमान यंत्र को सिद्ध करने के पश्चात उसकी नित्य पूजा कैसे करनी चाहिए। हनुमान यंत्र का जो चित्र है वो वीडियो के थंबनेल में आपको दिखाई दे रहा है, आप उसको देख लें वहाँ से। विधि: सबसे पहले प्रतिष्ठान संस्थान से या किसी अच्छे प्रतिष्ठान से हनुमान यंत्र घर पे ले आएं। अब मंगलवार के दिन सुबह सुबह पूर्व दिशा की तरफ एक चौकी पर स्थापित करें इसको। एक चौकी की स्थापना करें और फिर उस पर लाल रंग का कपड़ा बिछा दें। अब इस चौकी पर हनुमान यंत्र को स्थापित करें। चौकी के आगे घी का दीपक जलाएं और इस मंत्र के पाँच हजार जाप करें। ओम हम हनुमते रुद्रातमकाय हुम फट। मंत्र दोबारा सुन लें, ओम हम हनुमते रुद्रातमकाय हुम फट। इस प्रकार पाँच हजार मंत्र जप के पश्चात अगले दिन हवन करें और हनुमान जी के इस मंत्र की पाँच सौ आहुतियाँ दें। ऐसा करने के पश्चात अंत में हनुमान यंत्र को हवन के ऊपर से इक्कीस बार घुमा करके हवन की भस्म के द्वारा तिलक करें। इस प्रकार हनुमान यंत्र को आप सिद्ध कर सकते हैं। इस सिद्ध हनुमान यंत्र को आप अपने पूजा स्थल में रखें और नियमित रूप से इसकी पूजा करें। नित्य पूजा पाठ में सबसे पहले आपको गणेश जी का ध्यान करना चाहिए। फिर आप हनुमान जी का ध्यान करते हुए उनकी स्तुति मंत्र से उनकी आराधना करें और अब उनकी श्रद्धा अनुसार हनुमान अष्टक या हनुमान बजरंग बाण चालीसा वगैरह का पाठ करें और अंत में ओम हम हनुमते रुद्रातम का हुम फट मंत्र का एक सौ आठ बार जाप अवश्य करें। मंगलवार के दिन हनुमान यंत्र को बूंदी के लड्डू का भोग लगाएं। इस प्रकार आप हनुमान यंत्र को सिद्ध करके और यंत्र की नियमित रूप से पूजा करें।
हनुमान यंत्र में साक्षात हनुमान जी विराजमान होते हैं, इसलिए यंत्र द्वारा हनुमान आराधना आपको सभी कष्टों से मुक्ति दे सकती है। जो समय हनुमान यंत्र को सिद्ध करने का नहीं निकाल सकते हैं, वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा संपर्क नंबर है सात चार ज़ीरो चार चार तीन सात एक नौ नौ। नंबर दोबारा सुन ले, seven four zero double four three seven one double nine. धन्यवाद। ओम।